हेलो नमस्कार साथियों, मैं हरबीर सिंह आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में दिल से स्वागत करता हूं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहां पर आपको सारी चीजें जेन्युइन मिलेंगी। और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो ये चैनल आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो साथियों, Morning News में मैं आज आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट खबरें लेकर आया हूं, तो स्टार्टिंग से एंडिंग तक वीडियो को देखते रहिए, पसंद आए तो लाइक जरूर करिए। तो साथियों, अभी एक ऐसा मुद्दा है जिसके बारे में आज सुनवाई होने वाली है, Court में आज सुनवाई होगी। तो मैं बता देता हूं क्या मुद्दा है। साथियों, आप जानते होंगे दिल्ली के अंदर जो Guest Teachers हैं, लगभग 25,000 Guest Teachers हैं, और वो मांग कर रहे हैं कि हमें 58 साल तक परमानेंट किया जाए, मतलब 58 साल की जो सर्विस है वो प्रोवाइड की जाए कि हम 58 साल तक मतलब हटाए नहीं जाएं। अगर ऐसा होता है, मैं आपको बता दूं, अगर ऐसा होता है तो आप वैकेंसीज भूल जाइए दिल्ली के अंदर, क्योंकि 25,000 का मतलब आप समझ रहे हैं कि कितनी वैकेंसीज होती हैं। मैं उन साथियों के अगेंस्ट नहीं हूं, मैं मेहनत के साथ हूं। अगर आप मेहनत करते हैं, अगर आप लायक हैं, अगर आप डिजर्विंग हैं, तो आपको आपका हक दिया जाए। ये नहीं कि किसी का हक छीन के आपको हक दिया जाए, ये गलत है, हम इसके साथ नहीं हैं। और मैं अपने सभी साथियों से ये कहना चाहता हूं कि अगर आपका हक कहीं पे छीना जा रहा है तो आप उसके अगेंस्ट जाइए। और सुनने में आ रहा है कि आज कुछ साथी Court के बाहर जा रहे हैं, वहां पे धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। मैं सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि जो भी कुछ हो शांतिपूर्ण ढंग से हो। अगर आप कुछ भी अपनी मांगे रख रहे हैं तो शांतिपूर्ण ढंग से वहां पर जाइए, अपना काम वहां पे करिए। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि 77% से ज्यादा Guest Teachers मिनिमम जो क्वालिफाइंग क्राइटेरिया होता है उसे क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हैं। तो किस एंगल से मांग की जा रही है कि हमें 58 साल की सर्विस दी जाए? काफी ऐसे Guest Teachers हैं जिनका एस्टेट सॉरी सीटेट क्वालिफाई नहीं है। तो ये बहुत बड़ा सोचने वाला विषय है। और डर इस चीज का भी है कि इलेक्शन टाइम है, हो सकता है कि गवर्नमेंट उनके लिए कुछ पॉजिटिव कर दे। अगर ऐसा होता है तो जो सीटेट पास कैंडिडेट्स हैं वो कहां पर जाएंगे? तो साथियों, अगर गलत होता है, सबसे बड़ा आदमी गलत कब होता है? जब अपने सामने गलत होता हुआ देख रहा है तो वो गलत है। आपका हक छीना जा रहा है और आप देख रहे हैं तो आप गलत हैं।
तो साथियों, मैं रिक्वेस्ट यही करता हूं, सबसे पहले कानूनी व्यवस्था है, कोर्ट में मुझे विश्वास है कि सब आपके फेवर में अच्छा होगा और मैं ये नहीं चाहता कि उन साथियों के साथ बिल्कुल गलत हो। जैसा कि आप जानते हैं कि उनको आयु सीमा में छूट दी जाती है और इस तरह उनको छूट दी जाए, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो डिजर्विंग है उनका हक बिल्कुल नहीं मारा जाए। और मैं गवर्नमेंट से भी ये ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि कृपया करके उन बच्चों के बारे में भी सोचें, क्योंकि इलेक्शन के टाइम पे वोट के चक्कर में इन बच्चों का जो कैंडिडेट्स हैं, जो डिजर्विंग है, उनका भविष्य आप दाव पर ना लगाएं, क्योंकि वोट उनकी भी है और इनकी भी है, और सच्चाई की जो वोट होती है वो बहुत ज्यादा होती है। आप पच्चीस हजार के चक्कर में लाखों बच्चों का नुकसान करेंगे तो नुकसान आपको भी होगा। तो साथियों, अगर आप मेरी बात से सहमत हैं तो जरूर कमेंट करके बताएं, और अगर आप सहमत हैं कि उन साथियों की मांग जायज है तो आप ये भी बताएं। तो good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।